तो Helo dosto, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग Snapchat में अपना Username Kaise change kar sakte ho। जैसा कि आपको पता ही होगा कि अगर आप लोग Snapchat को ओपन करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको Username change करने का ऑप्शन कहीं पर भी नहीं मिलता। अगर आप सेटिंग में आते हो तो यहाँ पर भी आपको कहीं पर भी ऑप्शन नहीं दिया गया है जिससे कि आप लोग अपना Username change कर सको। लेकिन ऐसे में अगर आप लोग अपना यहाँ पे Username change करना चाहते हो तो कैसे आप अपने Snapchat अकाउंट का Username change कर सकते हो, यही इस video में मैं आपको बताऊँ। video को एंड तक देखते रहिएगा, आपको इजिली पता चल जाएगा कि Snapchat में अपना Username Kaise change किया जाता है। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। अगर आपको ये video यार पसंद आए तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फिर दोस्तों बिना video लंबी के video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में Snapchat को ओपन करना है और जैसे आप लोग ओपन करते हो यहाँ पे आपको कैमरा ओपन हो जाता है, जैसा कि आपको पता ही है, है ना। तो अभी देखो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर टच कर देना है और अभी यहाँ पे आपका Username दिखेगा। अगर आप लोग यहाँ पे Username पर टच कर देते हो तो यहाँ पे आता है नेम, जो कि आप लोग यहाँ से नेम चेंज कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग नेम अपना Username change नहीं कर सकते हो। जैसा कि मैंने नेम डाला तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने सेव किया तो यहाँ पे Snapchat में मेरा नेम सिर्फ चेंज हुआ है। यहाँ पे जो Username लिखा है सोमू चौवन अट्ठारह, ये मेरा Username है, ठीक है। तो ये Username यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है। ऐसे में अगर आप लोग यहाँ पे नीचे आओगे या फिर सेटिंग में आओगे, यहाँ पर आपको कहीं पर भी Username change करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग Snapchat में अपना Username Kaise change कर सकते हो इजिली। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको सेटिंग पर टच कर देना है। गाइस टच करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों आपको एक और थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा I need help, ठीक है। तो सिंपली आपको I need help पर क्लिक कर देना है और जैसे आप लोग क्लिक कर देते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आप सकते हो Snapchat support what can be help you with, ठीक है। तो आपको करना क्या, आपको आना है थोड़ा नीचे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा my account security, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर आपको my account security पर टच कर देना है। टच करते हैं यहाँ पे कई सारे ऑप्शन ओपन होंगे, जैसे कि account information, account security, setting and permission, login verification, how to reset password, I have login issue. तो अभी आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको सबसे ऊपर ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आपको अकाउंट इंफॉर्मेशन पर क्लिक कर देना है और जैसे आप लोग क्लिक कर दे तो यहाँ पर आपके सामने फिर कई प्रकार के ऑप्शन आएंगे, जैसा कि display name, user name, mobile number, email ID, birth date, delete my account, download my data. तो अभी देखो यहाँ पे आपको अपना Username change करना, राइट। तो देखो उसके लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा Username, ठीक है। तो सिंपली आपको Username पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करते हैं आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी है, यहाँ पर आप लोग देख लो। देखो user name your Snapchat username is not set when your first create your Snapchat account. और यहाँ पर आप लोग सकते हो लिखा है it not possible to change your Snapchat username this for security reason, it's also not possible transfer account. यहाँ पे ये लिखा है अनोदर, मतलब कि यहाँ पे Snapchat ने साफो साफ लिख दिया है कि अगर आप एक बार Snapchat में अकाउंट बना लेते हो यानी Username क्रिएट कर लेते हो तो दोबारा आप यहाँ पे अपना Username change नहीं कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख लेना। लेकिन लेकिन दोस्तों यहाँ पे Snapchat ने और यहाँ पे नीचे कुछ लिखा है।
लेकिन दोस्तों अगर आप Snapchat में अपना Username change करना चाहते हो तो आप लोग चेंज कर सकते हो, इसके लिए भी यहाँ पे बताया गया है। तो अभी आपको आना है नीचे, तो यहाँ पे आ सकते हो making a new account and username.
दोस्तों यहाँ पे Snapchat ने लिखा है कि अगर आप अपना Username change करना चाहते हो तो ऐसे में सिर्फ आपके पास एक ही ऑप्शन है, आप अपना Snapchat अकाउंट डिलीट करो और एक न्यू अकाउंट क्रिएट करो और आप अपने मनपसंद का Username एक नया बना सकते हो। और इसके अलावा यहाँ पे और कोई भी ऑप्शन नहीं है जिससे कि आप अपना Username change कर सको। यहाँ पे कुछ डिटेल है, सही से देख लीजिएगा। तो अगर आप अपना Snapchat में Username change करना चाहते हो तो आपको अपना अकाउंट डिलीट करना होगा और एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना होगा और आप चेंज कर सकते हो, यानी एक नया Username बना सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पे इन्होंने ये भी लिखा है कि अगर आप Snapchat अकाउंट क्लोज कर देते हो तो आपका जो Username है वो आपको नहीं मिल पाएगा, है ना। तो आप लोग देख लेना। तो देखो अभी आपको करना है क्या है, यहाँ पे अगर आप Snapchat में अपना Username change करना चाहते हो तो उसके लिए आपको अपना अकाउंट डिलीट करना है, फिर एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको एक लिंक दिया गया है delete your current Snapchat account, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आपको delete your current Snapchat account पर टच कर देना है। टच करते ही यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा डिलीट my account, यानी डिलीट करने का प्रोसेस। यहाँ पे जो कुछ लिखा है यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे लिखा गया है कि अगर आप अपना Snapchat अकाउंट डिलीट कर देते हो तो आपको थर्टी डेज तक अपना उस अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। अगर आप थर्टी डेज से पहले लॉगिन कर लेते हो तो आपका अकाउंट क्लोज नहीं होगा और वापस से आपको वही अकाउंट दे दिया जाएगा। तो परमानेंटली डिलीट करने के बाद आपको थर्टी डेज तक अपना ये अकाउंट लॉगिन नहीं करना है ना,
और दोस्तों यहाँ पे आप अपना Snapchat का डेटा डाउनलोड कर लीजिएगा अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो, क्योंकि डिलीट करने के बाद आपको आपका डेटा नहीं मिलेगा।
ना। तो यहाँ पे जो डिटेल लिखी है आप लोग सही से देख लीजिएगा। और उसके बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा how to delete your Snapchat account, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट पोर्टल, सिंपली आप इस पर टच कर दीजिएगा। अभी दोस्तों यहाँ पे जो आपके Snapchat का Username होगा यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो हो जाएगा। और उसके बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पे आपके जो Snapchat का पासवर्ड है यहाँ पे आपको डाल देना है और उसके बाद में नीचे इंटर पर क्लिक कर देना। तो चलिए हम यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देते हैं। ओके दोस्तों, तो हमने यहाँ पे अपना पासवर्ड इंटर कर दिया हूँ और उसके बाद में नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
और दोस्तों क्लिक करते हैं यहाँ पर आप सकते हो account deactivated, your Snapchat will be deactivate soon, यहाँ पे कुछ लिखी है डिटेल। और यहाँ पे लिखा गया है कि आपका Snapchat अकाउंट परमानेंटली क्लोज हो चुका है, आपको अपना अकाउंट थर्टी डेज तक लॉगिन नहीं करना है। तो बस आपको इतना काम करना है, आपको अपना अकाउंट क्लोज कर देना है और आपको सिंपली बैक चले आना है।
बैक आते हुए जैसे ही आप लोग दोबारा से Snapchat को ओपन करोगे, आपका जो वो अकाउंट अभी आपने जो क्लोज किया है वो लॉग आउट हो जाएगा और यहाँ पे दोबारा से आपको आईडी बनानी पड़ेगी। तो सिंपली आप यहाँ पे साइन अप पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे आप अपना नेम डाल दीजिएगा।
यहाँ पर आप अपना फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालेंगे, नीचे साइन अप पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, उसके बाद में नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अभी देखो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा योर Username. अभी यहाँ पे बाय डिफॉल्ट एक Username यहाँ पे आ जाएगा। अगर आप अपने मनपसंद का यहाँ पे Username डालना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे चेंज my username पे क्लिक कर देना। सेम उसी पेज पे अब आ चुके हो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप अपना Username कैसे चेंज कर सकते हो। तो अभी आपको करना क्या है यहाँ पे, अभी दोस्तों आप लोग अपने मनपसंद का जो भी यहाँ पर आप लोग Username रखना चाहते हो अपने Snapchat पे वो डाल दीजिएगा।
आप
तो मैंने यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डाल दिया Username. ओके दोस्तों, तो हमने यहाँ पे अपने मनपसंद का एक Username डाल दिया हूँ, आपको डाल देना है जो आप Username यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है। अभी उसके बाद में नीचे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ पे आप एक पासवर्ड इंटर कर दीजिएगा मिनिमम आठ डिजिट का। तो चलिए हम डाल देते हैं।
ओके गाइस, तो हमने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया। उसके बाद में नीचे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप अपना नंबर डालेंगे और उसके बाद में नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और आपके नंबर पे आएगा ओटीपी, ओटीपी डाल के वेरीफाई करेंगे आप और उसके बाद में कंटिन्यू पर या फिर स्किप पर।
और गाइस कंटिन्यू पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपकी Snapchat में एक न्यू आईडी क्रिएट हो जाएगी। अभी यहाँ पे आपका कैमरा ओपन हो जाएगा जैसा कि आपको पता ही है, ठीक है। अभी अगर आप प्रोफाइल पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप लोग सकते हो मेरा Username change हो चुका है। जैसा कि आपने पहले देखा मेरा था Username सोमू और कुछ ऐसे करके था, है ना। तो अभी हमने अपना अकाउंट डिलीट करा एंड न्यू एक अकाउंट क्रिएट करा और यहाँ पर आप सकते हो सोमू गुप्ता 222, यहाँ पे ये Username हमारे Snapchat का हो चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों अगर आप लोग अपने Snapchat का Username change करना चाहते हो तो आप लोग चेंज कर सकते हो। तो देखा आपने कितनी इजीली हमने अपना Username change कर दिया हूँ Snapchat पे। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग Snapchat पे अपना Username change कर सकते हो। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों आज की ये video आपको पसंद आए होगी। अगर आपको video पसंद आए तो video को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की इस video को यहीं पर एंड करते हैं और मैं आपसे मिलूंगा ऐसे ही नई video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।